हेलो दे, what's up, क्या हल चाल, बहुत दिनों के बाद ये वीडियो बना रहा हूँ और ये लगबुक में एक मेरे के बाद बना रहा हूँ गया है और इस पड़िकलर वीडियो में मैं IBS के बारे में स्पेसिकली कुछ बात नहीं करने वाला हूँ ये वीडियो इन जेनरल में online MBA के बारे में बात करने वालों क्योंकि मुझे online MBA करते हूँ लगबुक एक साल हो गया है और इस पूरे एक साल में मैंने बहुत सारी चीज़े कुछ सीखी हैं मेरे कुछ perspective चेंज हुए हैं हाला कि देखो online MBA के अपने benefits भी हैं जैसे कि flexible times होते हैं actually आप कभी भी classes कर सकते हो in the sense अगर कोई class miss हो गया आपके regular time पे तो आपके पास उसके recordings available होते हैं या तो college दे देता है या तो आप खुद भी record कर सकते हो अपनी screens को तो वो एक benefit आपको रहता है दूसरा आप online अपने digital platform से काफी familiar हो जाते हो काफी सारे आपका online tools आने लगते है जो कि काफी helpful है आगे चलके क्योंकि future तो digitalization पे ही है online चीज़े होने वाली है और plus आपका social media platforms पे जैसे LinkedIn पे आपका presence अच्छा हो जाता है आप काफी सारे online चीज़े explore करने लगते हो क्योंकि online आप एक साथ में बहुत सारी चीज़े unlimited चीज़े tap कर सकते हो तो एक काफी healthy competition वह मुझा लगता ना वह उता lack of motivation का क्योंकि यार हम लोग आफ लाइन क्लासेज में नहीं बैटे हैं physically किसी environment में नहीं है तो वह वाइब ने आपादी किसी classroom की और देखो जब आप एक offline physical classroom में होते हो तो आप एक healthy competition अपने around लेखते हो तो आपको इसमें पार्ट लेने का मन करत करते हैं for example अगर 50 लोग की strength अगर offline classes में होती है तो हम सब को बता है कि उसमें 25 से 30 लोग अटलीस बोलते हैं बात करते हैं इंट्राइक करते हैं क्लास में interaction होता है बट अगर इसीज़ ओनलाइन हो तो अगर 50 लोग की strength है online में तो मुश्किल से 5 से 7 लोग ही होते हैं जो दूसरा दिक्कत है यार कि देखो आपको रोक ने टोक ने हो तो कोई है नहीं तो इसमें consistency की बड़ी problem आती है आप कोई देखनी रहा है आप मस्त अपना mic off करोगे अपना camera off करोगे और कई डोलते वह निकल जाओगे भूमने फिरने किसको बता है अब का फ्रेंड कॉल होगे attendance देद होगे बहुत सारी चीज़े यसे होती है बहुत बार ऐसा होता कि कितने सारे लोग क्लास के थाइम पर नाई की दुकान पर बेठा है कोई grocery लेने गया है ऐसे चीज़े बहुत होई है तो अब इसमें क्या ही बोलो गया गलाट चीज है और और इसके वज़े से चीटिंग बहुत करते कि उनको पता है कि आप पढ़ा ही तो कि नहीं है अब एग्जाम आने वाले तो अब क्या करें अब चीट करना पड़ेगा तो अब क्या होता है ना majority of the people अगर वो चीट करते ना तो जो minority तो उनको चीट करना पड़ जाता है ऐसा क्यों कि अमें इसका लॉजिकल रीजन बताता हूं देखो मैं डिफेंड नहीं कर रहा हूं उन लोगों को चीट करते हैं बट मैं इसका लॉजिकल रीजन बताता हूं क्या होता है बहुत सारे कॉलेज बेना relative marking का system होता है तो जो भी average score होता है सारे students का मिला के उसके accordingly आपका score decide होता है तो ऐसा न चाहता है कि आर आपने तो पड़ाई की है आपने सब क्या बट एक नमबर के वज़ेसे कि अगर आपका नंबर गाम आ जाए आप चीटिंग नहीं कर रहा है उसके नंबर का मारा जाएगा अपका तो हो सकता है कि placement में किसी क्राइटिरिया में पीचह आ जाओ हो सकता है कि इ सेमिस्टर में हर एक्जाम में कुछ ना कुछ डिफिकल्टी लेवल बढ़ा है वो कुछ ऐसी चीज़े लेकर रहा है जिसे चीट करना बहुत मुश्किल हो जाए और हला कि मैं अनुसली पता हूं तो इस चीज़ें काफी सक्सेस्वल हो गाए जो पिछली बार हमारे एक्जाम है तो आपको अलग दिखने के लिए आपको कुछ अलग करना भी पड़ेगा कुछ अलग मेहनत एक्स्ट्रा अपने एफर्ट्स जालने पड़ेंगे चाहें कुछ भी हो तो ऐसा भी होता है और एक जो सबसे बड़ा जो मुझे लगता है कि एक दिक्कत वाली बात है और खा कि ठीक है ओनलाइन हो गया पूरा तो इसमें कुछ बेनिफिट दे दो बच्चों को नहीं ऐसा कुछ भी नहीं मिला यह बहुत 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 दुक्की बात है यार पर अब क्या बोलो और सोचो उनके लिए सोचो जो अच्छी लोन लेकर काफी नो मुश्किलों से ऐसे कु हमारा भी तो मेंटेनेस लग रहा है सरवर का बढ़ यार आप लॉजिकली बात सोचो बहुत सिंपल सी बात कि एक हजार बच्च अगर आपके कैंपस में उतना खर्चा और एक हजार बच्च आपके कैंपस में नहीं आ रहें अपने घर से अपना वाइफाई अपना एलेक् करता है और कॉलेज प्राइविट इस सब पे कुछ भी निए करता बच्चे बहुत कोशिश करते हैं ऐसा अप्रोच करने की बड़ को रिजल्ड नहीं होता पेडियंट भी बात करते इस प्रश्रिंड नहीं होता तो इस पैसिफिकली इस पॉइंट का वगर ध्यान में रख बता रहा हूं कि मत जॉइन करो बेटर है कि ड्रॉप दे लो ठोड़ा और प्रेपेर करो कोई बेटर कॉलेज मिल जा अची बात है सेम कॉलेज भी मिले ना और ओफ-लाइन में मिले तो बेटर वही है ऐनलाइन में अपना टाइम नगाने से अच्छंट हम लोग्ण को साटेग हम लोगो था कि option नहीं था पता भी नहीं था कि कितना लंबा यह चीज चलेगा और तो इसलिए हम तो हम लोग ने अदमिशन ले लिया और हम लोगो तो यही बताएगा था कि अब दो मेने बाद या तीन मेने बाद अब कॉलेज खुल जाएगा हम लोग उसी उंभी ने बैठ के नेटवोक के इशू के कारण वापिस रिपीट नहीं करता ना एक बार कर देगा दो बार कर देगा बड़ हमेशा असा नहीं होगा तो इस इसका ध्याना कि internet connection अच्छा हो अगर admission ले रहे हो बड़ परसनली इस पूरे चीज़ों को मैं conclude करो तो और online इंबे करना वर्थ न अगर यह फीज का कंसेशन हो जाता है तो फिर इतना को इशू नहीं है क्योंकि आपने का पड़ाने का पैटर्म सेम है बस थोड़ा सा आपको चीजों में अड़ेस्ट करना पड़ेगा और कुछ चीज़े नहीं होंगी इस तीज के लिए में इतना ज्यादा फीज पे कर र बड़ चीज़े थोड़ी अलग होती है एक अलग डिरेक्शन में आप चीज़े सीख रहा है तो बस इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं बाकी बाते फिर कभी करेंगे किस और वीडियो में करेंगे तक लिए बाब बाई टेक केर और खुश रहो बाई